हेलो गैस इस वीडियो का टॉपिक है एक्यूवेलेंस ओफ डी एफे एंड एन एफे ठीक है तो एक्यूवेलेंस का मतलब क्या होता है Equivalence का मतलब होता similarity Basically DFA और NFA की जो power है Power in terms of language accepted और strings accepted is equivalent मतलब एक DFA जितनी languages accept कर सकता है वो सारी languages एक NFA accept कर सकता है और twice वर्सा जितनी languages ये NFA accept कर सकता है उतनी ही ये DFA accept कर सकता है तो मैं कह सकता हूँ कि in terms of power मतलब strings accepted के terms में ये दोनों equivalent है Equivalent कैसे मैं proof कर सकता हूँ अगर मैं कुछ ऐसा algorithm device करूँ कि मैं हर एक DFA को NFA में convert कर सकूँ और हर एक NFA को DFA में convert कर सकूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये दोनों machines equivalent है मतलब इनकी strings accepted power जो है वो same है सबसे पहले हम लोग start करते है पहली चीज़ DFA to NFA मैं बताता हूँ हर एक DFA NFA के equivalent कैसे है हमें transition function देखा था DFA का भी NFA का भी तो जब DFA का transition function लिखा था तो उसमें था Q cross sigma goes to Q ठीक है और जब NFA का लिखा था तो लिखा था Q cross sigma goes to the power set of Q ठीक है अगर इस transition function को ध्यान से देखें तो हम ये conclude कर सकते है कि ये जो power set है इसमे Q पहले से ही present होगा तो Q क्या होगा इसका subset होगा ठीक है तो Q is a subset of to the power of Q तो इसका मतलब क्या है हर एक DFA खुद NFA है ठीक है अगर representation वाइस देखें तो ये set of all NFAs है और ये set of all DFA है इसका significance ये है हर एक DFA machine एक NFA पहले से ही है तो जो ये वाला process है ये वाला process करने का कोई requirement नहीं है क्योंकि हर एक DFA खुदी एक NFA होता है जो reverse process है conversion of NFA to DFA ये important है कि हर एक NFA को हम कैसे DFA में convert कर सकते है ठीक है तो अगर मैं final picture की बात करूँ तो उसे फेकी circle रहेगा और ये DFA, NFA दोनों boundary है ठीक है अगर मैं इस set के सारे के सारे चीज़ों को इसमें convert कर देता हूँ तो ये set grow करते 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 इस पूरे को occupy कर लेगा तो फिर NFA और DFA का equivalence हम कह से कह सकते हैं कि सारे के सारे DFA NFA में convert हो सकते हैं और हम start करते है convert करना NFA को DFA में हम equivalence देखते हैं NFA का DFA में ठीक है तो हमारा पहले example स्टार्ट करते है पहले एक्जाम्मल पिक करते हैं जो की युनिवर्सेटी पॉइट ओफ यू से बहुत ज़्दा इंपॉर्टेंट है कई बार आचुका है और आगे भी आता ही रहेगा तो एन एफे है एन एफे लेके चलते हैं एन एफे है एंडिंग एन एबी एंडिंग विथ एबी ठीक है और यहां पे मार सिग्मा क्या है एक ओम अभी अल्फबेट से हमारे पस एक ओम अभी तो इसका पहले एन एफे हम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं हमने पिछली वीडियो में एन एफे इसका देख भी रगका है बहुत इसी है कंस्ट्रक्ट करना फॉर्ट प्रोसेस ऐसा है इनिशल स्टेट से स्टार्ट किया ए और बी कुछ भी आता रहे हम उसी स्टेट में रहेंगे लेकिन जैसे ही एक ए आया हम भूब करेंगे कि हमें इमेजेटली एक और भी मिल जाए और हम उसको एक्सेट कर लें इमेजेट एक और भी मिला और हमने इसको एक्सेट कर लिया तो यह NFA है फर आल स्ट्रिंक्स एंडिंग इन एक और एबी मैं स्टेट के नाम दे देता हूँ ABC ठीक है अब हमें इस NFA को करना है DFA में ठीक है तो सबसे पहला स्टेप जो हम लोग लेंगे वो होगा इस NFA की स्टेट टेबल बनाना स्टेट टेबल या फिर ट्रांजिशन टेबल बनाना तो हम बना लेते हैं NFA की ट्रांजिशन टेबल ठीक है NFA की ट्रांजिशन टेबल बनानी शुरू की इस साइड में सारे states इधर input alphabets और बीच में response states की बात किया है, सबसे पहले state A है, B state है and then C state है, ठीक है, final state C है और मैं final state को इक asterisk से mark कर देता हूँ, ठीक है यहाँ पे input alphabets A है, अचा यह asterisk लगाना जरूरी नहीं था सिर्फ यह mark करने के लिए कि यह final है, ठीक है अब मैंने इसकी state table construct करी तो a पे on seeing small a response क्या है, a पे भी जा सकते है और b भी जा सकते है a on seeing small b response क्या है, a भी रेसर्ट है b on seeing a क्या response है, b का response है ने, कुछ नहीं है, fine b on seeing small b c, c का response टेस्ट करते है c का response है, अब on seeing पाइदर a और b कुछ भी नहीं है तो मतलब fine, dead configuration यह हमारी construct हो भी state table for nfa अब इसी state table for nfa को की मदद से मैं सो convert करूँगा state table for dfa में ठीक है, dfa की state table में consider करूँगा हमेशा, हमेशा starting point होता है initial state ठीक है, तो जब dfa बनाना start करेंगे तो हम initial state से start करेंगे फिर से transition table के उसमें आए तो यहाँ पर हम states लेखेंगे और वहाँ पर हम inputs लेखेंगे inputs क्या है, a, b और states क्या है हमारे पास अच्छा, इसमें states सारे एक बार में fill नहीं करना है वही-वही states fill करने है जो-जो states को हम encounter करते जाएंगे for example, initial state को हम हमेशा encounter करेंगे तो हम यहाँ पर a लिखते हैं ठीक है, a on scene input alphabet a कहाँ पर जा रहा था a और b में से दोनों जगा जा रहा था तो हम इसको जितने भी states है जिसमें एक set of states रहेंगी हम उसको एक नए state बना देंगे ठीक है, जैसे यहाँ पर a कॉमा बी था तो मैं यहाँ पर नए state ही बना दूँगा जिसका नाम मैं कहाँ दूँगा a b state है ठीक है, since dfa a particular input पर से fakie state में जा सकता है तो मैंने इस चीज़ को एक नई state ही बोल दी है ठीक है, secondly a one small भी कहा जा रहा है capital a में जा रहा है capital a कर दिया मैंने अब देखो मैंने कहाता, वही वही states हम define करेंगे जो जो states हम encounter करेंगे ठीक है, अभी तक हमने यहाँ पर a state को encounter किया है define कर दिया a b state को encounter किया है लेकि define नहीं किया, तो next state हम किसको define करेंगे हम a b state को define करेंगे तो यहाँ पर लिखा a b अब यहाँ पर टूड़ोगे तो a b तो कहीं है नहीं तो a b को हम लेंगे कैसे a b में जितने भी states है उन वाली रोज को consider करेंगे और उनका merge जो होगा वही response होंगे आगे ठीक है अगर मैं इस a b state के state पे response देखूँ a का तो मैंने a और b की रोज को देखा उसके बाद a पे उन दोरों की response को merge कर दिया तो a, b, phi phi का कोई मतलब नहीं है तो खाली क्या लिखेंगे a b लिखेंगे कहा जा रहा है a b पे जा रहा है phi कोई additional अलग से state नहीं होती है वो dead configuration को represent करता है अच्छा अब a b का response on b क्या है a, c ठीक है तो मैं एक नई state में ना दूँगा उसे state का नाम होगा a, c ठीक है justified है उसके बाद अब मैंने फिर से दिखूँँगा कि मैंने कोई नई state encounter की है की नहीं की है इस की एफे में a के लिए definition दे रख की है a b को define कर दिया है ठीक है अब नया क्या है a c a c की definition अभी तक मैंने provide नहीं की है तो मैं next state कोई से define करूँगा a c similarly जो मैंने a b में process follow किया था वही मैं इसमें करूँगा मैं a की रोपे जाऊँगा और मैं c की रोपे जाऊँगा और इसको responses के लिए मैं merge कर दूँगा ठीक है तो जब मैंने a के लिए इन दोनों को merge किया तो नई state क्या आई a b आई ठीक है similarly जब मैंने b भी response चेक करने के लिए इन दोनों को merge किया तो खाली a आया क्योंकि f आय है तो यह क्या आगया a आगया ठीक है अब मैंने फिर से चेक किया कि क्या कोई नई state बनी थी या नई बनी थी मैंने देखा a आ रहा है a को define कर रखा है यह a को sense single state है तो यहाँ पर curly brace लगाने को फाइदा नहीं है तो a को define कर रखा है a b को define कर रखा है a c को define कर रखा है ठीक है और कोई नई state produced नहीं हुई है तो फिर यह हमारा complete dfa की state table होगी अब इसी state table के corresponding हम लोग एक dfa बना तो dfa बनाने के लिए मुझे रख करना मड़े हूँ तो देखो इस state table correspondingly मुझे dfa बनना है dfa में states कितनी है तीन है a a b और a c तो मेरे पास state होगी a ठीक है एक state होगी a b और तीसरी state होगी a c ठीक है बिल्पुल जैसे यासे लिखा है वैसे यासीowan пicket capital a का response on a क्या है a b ठीक है capital a का response on b क्या है a ठीक है a b का response on a क्या है a b में ही a b का response on b क्या है AC में AC का response on A क्या है AB और AC का response on B क्या है तो मारे पास A में तो यह complete DFA हो गया यह complete DFA हो गया ठीक है for the same problem यह इसका NFA है यह इसका DFA है अच्छा DFA में हम देखेंगे final states कौन कौन सी होती है हर वो state final है जिसमें NFA का final वाला state आ रहा हूँ for example यहाँ पे C final था जहाँ जहाँ भी C होगा जिन-जिन states में भी C होगा वो साली states क्या हो जाएंगी for example यहाँ पे C था तो यह वाली state AC क्या हो जाएगी final state हो जाएगी ठीक है अब c जिन-जिन states में present होगा वो साली की सारी states क्या हो जाएगी? final हो जाएगी, ठीक है? तो उस हिसाब से मैंने देखा इस वाली state में c नहीं है ये वाज ये state में भी c नहीं है, तो ये non-final states है इस वाली state में c है तो ये final state हो जाएगी तो यह इसका corresponding DFA हो गया ठीक है मैंने यह proof कर दिया और हमने एक algorithm देखा कि यह वाला NFA कैसे convert हो रहा है इस वाले DFA में ठीक है इस topic से related all examples हम next video में देखेंगे इस topic के notes, screenshots सारी कुछ हमारे website पे मिल जाएगा जिसकी link description box में दी हुई है और notes में questions जादा ही होंगे, इससे कम नहीं होंगे same questions तो मिलेंगे ही मिलेंगे additional questions और practice भी मिलेंगे और solve questions भी होंगे तो एक पर notes को check out जरूर करना